पूरी का जगनाथ मंदिर भगवान विश्णू के चार धामों में से पूरी का जगनाथ मंदिर उड़िशा राज्य के समुद्री कट पर बसा है पुरानों में इसे धर्ती का वेकुंट कहा गया है इसे स्रिक्षेत, पुर्षोतम्षेत, त्रिशाप्षेत, निरान्चल निलगीरी भी कहते हैं इस मंदिर का सबसे पहला परमाण महावारत के वन परवों में मिलता है माननिता अनुसा सबसे पहले साबर आदिवसी विश्व वसु ने मून माधव के रूप में उनकी पूजा की थी आज भी इनी के वंशज और जाती के लोग पूजा करते ही इस मंदिर को बाद में उज्जेन के राजा इंद्र धुम्न ने सुपन दर्शन के आधार पर बनवाया था वर्तमान में जो मंदिर है वह साथवी सदी में बनवाया गया था इसके बाद ग्यारा सो चोहतर इस्वी में ओरी सा शाषक अनंग भीन देव ने इसका जिरुन धार करवाया था यहां स्रिकष्ण को जगनात कहते हैं जगनात के साथ उनके भाई बलबद्रक और बहन सुबद्रा विराजमान है तीनों की यह मुर्तिया कास्ट की बनी हुई है प्रतेक बारा साल में एक बार प्रतिमा का नौ कलेवर किया जाता है कहा जाता है कि इन मुर्तियों की पूजा नहीं होती केवल दर्शनार्थ रखी गई है इस मंदिर से कई तरह के चमतकारों रह से जुड़े हुए हैं कहते हैं कि इसके शिकर पर लगा हुआ ध्वज हवा की विपरित दिशा में लाराता है जिस पर शिव का और्दचंदर बना हुआ है पूरे में किसी भी इस्थान से आप मंदिर के शिर से पर लगे सुदर्शन चक्रों को देखेंगे तो वो आपको सदे आपके सामने ही लगा नजर आएगा चार लाख वर्ग फुट में फेला और लगभग दोसोचवदा फुट उचा हिए दुनिया का सबसे भव्य मंदिर है मंदिर के मुख्य गुंबत की छाया दिन के किसी भी समय अदरश्य ही रहती है अक्षी या विमानों को मंदिर के उपर उड़ते हुए कभी नहीं देखा गया सामन में दिनों के समय हवा समुद्र से जमीन की तरफ आती है और शाम के दोरान इसके विपरित लेकिन पूरी में इसका उल्टा होता है मंदिर की रसोय में प्रसाथ पकानी के लिए साथ बरतन एर दुसरे पर रखे जाते हैं और सब कुछ लकड़ी पर ही पकाया जाता है मंदिर के सी द्वार में अंदर पहला कदम रखने पर ही आप सागर द्वारा निर्मित किसी भी धनी को नहीं सुन सकते हैं मंदिर के बाहर एक ही कदम रखते ही सागर को सुन सकते हैं इसे साम को इस प्रस्प तरूप से अनुभव किया जा सकता है